Hello everyone, welcome to the study concept. Bharat के आधुनिक काल के इतिहास के ऊपर ये वीडियो है, जिसमें कि हम भारत में ब्रिटिश काल के दौरान जो गवर्नर जनरल हुए हैं और उन्होंने कौन-कौन से कार्य किए और किस समय पर वो आए और कितना कार्यकाल रहा, उन सभी के ऊपर ये वीडियो है और उन सभी गवर्नर जनरल के ऊपर इसमें इसमें चर्चा करेंगे। और ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से MPPSC, UPSC, SSC, CGL, RBI, railway, MP, MPSI और अन्य जो भी लोक सेवा आयोग के जो एग्जाम्स होते हैं उन सभी में ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी अभी तक ब्रिटिश काल के गवर्नर जनरल रहे हैं उन सभी के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है लोक सेवा आयोग सिविल सर्विसेज के लिए। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर ये वीडियो मेरा पसंद आता है तो आप लाइक बटन जरूर दबाएँ और शेयर करें इस वीडियो को अपने सभी ग्रुप में, जितने कि सभी लोग इसको देख पाएँ। और साथ ही साथ मेरा चैनल अगर आप लगातार देख रहे हैं स्टडी कॉन्सेप्ट, तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आप इसको सब जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जितने भी नोटिफिकेशन हैं मेरे वीडियोस के द्वारा जो अपलोड होंगे वो सभी आपको मिलेंगे और आप लगातार मेरे वीडियोस को देख पाएंगे बिना मिस किए हुए। तो चलिए शुरू करता हूँ, ज़्यादा समय न लेते हुए भारत के वन गवर्नर जनरल के बारे में पूरी जानकारी। भारत के सबसे पहले जो गवर्नर जनरल रहे वो कौन रहे? वो रहे थे वॉरेन हेस्टिंग, ब्रिटिश काल के दौरान, जिनका कार्यकाल था 1772 से लेकर 1785 के बीच में। ये उनका फोटो है, ये फोटोग्राफ वॉरेन हेस्टिंग का। उस समय जो गवर्नर जनरल थे ये बंगाल से शुरू हुई थी, बंगाल के गवर्नर जनरल के नाम से ये जाने जाते थे। तो वॉरेन हेस्टिंग सबसे पहले बंगाल के गवर्नर जनरल रहे, ठीक है ना, पहले गवर्नर थे ये, ठीक है। और वह सत्रह, सत्रह सौ पचास में ब्रिटिश इंडिया कंपनी के साथ जुड़े। स्टार्टिंग में जब ब्रिटिश इंडिया कंपनी भारत में आई थी तो उस समय ये 1750 में ब्रिटिश इंडिया कंपनी के साथ जुड़े। इनके शासनकाल के दौरान जमींदारों को न्यायिक शक्तियां दी गईं, ठीक है। और इनके समय में और क्या हुआ, प्रत्येक जिले में नागरिक और आपराधिक अदालतें भी स्थापित की गईं। अगले जो पॉइंट है वो है, इन्होंने 1781 में इस्लामिक अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में मदरसा स्थापित किया। और फिर अगला पॉइंट जो है, 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल को भी इन्होंने स्थापित किया। ये सारे पॉइंट्स एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस तरीके से मैंने ये पॉइंट्स इसमें रखे हुए हैं, तो आपको इसी तरीके से याद रखना है। एग्जाम्स में या किसी भी इंटरव्यू में ये सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
वन बाय वन में जितने भी गवर्नर जनरल भारत में रहे हैं उसके ऊपर पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखें और पसंद आए तो आप इसको शेयर और लाइक भी कर सकते हैं। और पूरे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ही मैंने इसमें तरीके से कवर किए हैं। सबसे पहले तो कौन कौन से गवर्नर जनरल रहे और कितना कार्यकाल रहा, उसके बाद में उन्होंने अपने कार्यकाल में कौन कौन से कार्य किए, उन सभी के बारे में पॉइंट्स बना के मैंने पूरी जानकारी दी है। चलिए अगले गवर्नर जनरल के बारे में जानकारी लेते हैं। वॉरेन हेस्टिंग के बाद में अगले जो गवर्नर जनरल रहे वो रहे सर जॉन मैकफर्सन, ठीक है ना। इनका जो कार्यकाल था ये था सत्रह सौ पिचासी से लेके सत्रह सौ छियासी, यानी कि सिर्फ एक वन ईयर, एक वर्ष तक ही ये गवर्नर जनरल रहे बंगाल के। क्योंकि शुरू में जो गवर्नर जनरल रहे ये बंगाल के रहे, बंगाल के बाद में फिर इसको संशोधन किया गया था, संशोधन के बाद में ये गवर्नर जनरल के बाद में वाइस राय बने। तो सबसे पहले मैं पूरा का पूरा वीडियो जो गवर्नर जनरल के ऊपर में है, पूरी गवर्नर जनरल के बारे में जानकारी दूंगा और अगला जो वीडियो रहेगा उसमें पूरे वायसराय के बारे में चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो में पूरा का पूरा मैं गवर्नर जनरल के ऊपर में आपको जानकारी देने वाला हूं। तो ये जो है ये सेकेंड गवर्नर जनरल रहे इंडिया के, जो कि सत्रह सौ पिचासी से लेकर सत्रह सौ छियासी के बीच में, सर जॉन मैकफर्सन। इन्होंने जो अपना कार्यकाल में सिर्फ इनका जो पद था ये टेम्परेरी था, टेम्परेरी वे में ये इंडिया में गवर्नर जनरल के रूप में आए थे, सिर्फ एक साल के लिए थे। तो इन्होंने कोई कोई विशेष कार्य किए नहीं, तो इम्पोर्टेंट भी नहीं है ज़्यादा, लेकिन क्योंकि पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से गवर्नर जनरल रहे तो इसके बारे में जानकारी मैंने इसमें देनी चाहिए आपको। तो वॉर हेस्टिंग के बाद में जो वॉरेन हेस्टिंग है उनके बाद में जो गवर्नर जनरल थे वो थे सर जॉन मैकफर्सन, जो कि सत्रह सौ पचासी से लेकर सत्रह सौ छियासी के बीच में टेम्परेरी इनका यहाँ पर इनको लाया गया था एक साल के लिए। तो ये इसके बारे में पूरी जानकारी आपको दी मैंने इसमें। सर जॉन मैकफर्सन के बाद में जो गवर्नर जनरल आए वो कौन आए? लॉर्ड कॉर्नवालिस। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है लॉर्ड कॉर्नवालिस। इनका जो कार्यकाल था ये था सत्रह सौ छियासी से लेके सत्रह सौ तिरानवे के बीच में। इनके कार्यकाल में कौन-कौन से काम हुए? सबसे पहला काम तो हुआ था बंगाल और बंगाल और जमींदार प्रणाली का स्थायी निपटान निपटान के लिए इन, इनके द्वारा कार्य किया गया, ठीक है ना। और क्या, राजस्व तय करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमींदारों के बीच में एक समझौता किया गया था इनके कार्यकाल के दौरान। और इनके द्वारा कौन-कौन से पुलिस सुधार भी की भी शुरुआत की गई। पुलिस पुलिस में जो सुधार हुआ था, ठीक है ना, पुलिस व्यवस्था में, वो कॉर्नवालिस के समय में ही किया गया था। भारत में सिविल सेवा की शुरुआत भी कॉर्नवालिस के समय ही की गई थी।
कॉर्नवालिस के बाद में आए sir John Shore. Sir John Shore आए। इनका जो कार्यकाल था ये था सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ अंठानवे के बीच में। सर जॉन शोर के जो कार्य थे अपने कार्यकाल में वो थे, इनके द्वारा गैर हस्तक्षेप की नीति का पालन किया गया, यानी कि कोई भी दूसरा व्यक्ति इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, इस पर पालन किया गया। साथ में इनके द्वारा सत्रह सौ तिरानवे में चार्टर अधिनियम पेश किया गया था। फिर आए थे लॉर्ड वेलेज़ली। इनका जो कार्यकाल था ये था सत्रह सौ अंठानवे के से लेके अठारह सौ पाँच के बीच में। इनके द्वारा जो कार्य किए गए थे इनके कार्यकाल में सब्सिडरी अलायंस की नीति को इनके द्वारा अपनाया गया था, मतलब कि ब्रिटिश के नियंत्रण में भारतीय शासकों को रखने की प्रणाली इन्हीं ने ही शुरू की थी, ठीक है। और क्या, इनके द्वारा कलकत्ता में जो कंपनी थी, ठीक है ना, कंपनी के नौकरों को प्रशिक्षित करने के लिए इन्होंने एक कॉलेज खोला था, ठीक है। इन्हें भारत में नागरिक सेवाओं का पिता के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना। भारत में जो नागरिक सेवा थी, ठीक है ना, पब्लिक सर्विसेज के लिए इनको एक पिता के रूप में जाना जाता है। और कलकत्ता में जो विलियम फोर्स कॉलेज है वो, वो भी इन्हीं के द्वारा स्थापित किया गया था। अगले थे सर जॉर्ज बार्लो। इनका जो कार्यकाल था 1805 से लेकर 1807 के बीच में, यानी कि दो वर्ष के बीच का कार्यकाल इनका रहा। इनके समय की जो घटना रही वो रही थी 1806 में वेल्लोर के विद्रोह में के समय एक महत्वपूर्ण घटना घटी थी, ठीक है ना। वेल्लोर के विद्रोह में भारतीय सैनिकों ने कई अंग्रेज अधिकारियों को मौत की घाट उतार दिया था, यानी कि उनको मार डाला था। तो ये इनके समय की एक महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है ना। वेल्लोर के विद्रोह में भारतीय सैनिकों ने अंग्रेजी जो अधिकारी थे उनको मार डाला था 1806 में जब वेल्लोर का विद्रोह हुआ था। अगले गवर्नर जनरल थे इसके बाद में लॉर्ड मिंटो। 1807 से लेके 1813 के बीच में ये गवर्नर जनरल रहे भारत के। इनके द्वारा जो कार्य हुए थे वो एक इंपॉर्टेंट कार्य था, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में पूछा जाता है। लॉर्ड मिंटो के ही द्वारा महाराजा रणजीत सिंह के आ, की जो संधि हुई थी अमृतसर में 1809 में, वो इनके द्वारा ही संपन्न कराई गई थी, जो जिसमें कि महाराजा रणजीत सिंह को अंडरटेकिंग लिया गया था और उनकी पूरी की पूरी रियासत को अपने अधीन कर लिया था। तो ये अमृतसर में 1809 में ये संधि हुई थी। उस समय के जो गवर्नर जनरल रहे वो लॉर्ड मिंटो रहे थे। इसके बाद में आए लॉर्ड हेस्टिंग 1812 से लेके बारह से लेके 1823, यानी कि इनका जो कार्यकाल था काफी लंबा था, ये टोटल 11 वर्ष तक ये गवर्नर जनरल के पद पर भारत में आसीन रहे।
लॉर्ड हेस्टिंग के द्वारा जो कार्य किए गए, इनके द्वारा गैर हस्तक्षेप नीति, ठीक है ना, यानी कि कोई दूसरा व्यक्ति जो हस्तक्षेप करता था उस नीति को इन्होंने समाप्त कर दिया था, यानी कि उसमें जो भी धारणाएं थी उनको समाप्त करके इन्होंने एक नई नीति की शुरुआत की थी। और उनके द्वारा प्रेस सेंसरशिप को भी समाप्त कर दिया गया था, क्योंकि भारत में जितनी भी प्रेस थी उस पर सेंसर लगाया था अंग्रेजों ने। जो इससे पहले के जो वो आए थे जितने भी गवर्नर जनरल रहे, लेकिन इन्होंने आते से ही ये सेंसरशिप को समाप्त किया। और बम्बई में रैयतवारी और महलवारी की प्रणाली इनके द्वारा ही शुरू की गई थी। उस समय जो अभी इस समय मुंबई के नाम से जाना जाता है, उस समय ये बम्बई थी, ठीक है ना, बम्बई प्रेसिडेंसी के नाम से थी। तो प्रेसिडेंसी को में जो रैयतवारी और महलवारी है वो इन्हीं के द्वारा लॉर्ड हेस्टिंग हेस्टिंग के द्वारा ही शुरू की गई थी। उसके बाद में आए लॉर्ड एमहर्स्ट। क्या है? लॉर्ड एम हर्स्ट, जिनका कार्यकाल था 1823 से लेके 1828 के बीच में। लॉर्ड हेमस्ट के कार्यकाल के समय में इनका जो शासनकाल था उनके दौरान में पहला एंग्लो बर्मीज युद्ध हुआ था, यानी कि अंग्रेज और बर्मा के बीच में जो युद्ध हुआ था 1824 से लेकर 1826 के बीच में, वो इन्हीं के कार्यकाल के दौरान हुआ, ठीक है ना। बैरकपुर 1824 का जो विद्रोह हुआ था वो भी इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था 1824 में। फिर आए लॉर्ड विलियम बेंटिंक, 1828 से लेकर 1835 के बीच में इनका कार्यकाल रहा। लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा जो कार्य किए गए, लॉर्ड विलियम बेंटिंक सबसे पहले तो ये बात थी कि एक ब्रिटिश सैनिक थे ये, ब्रिटिश, ठीक है ना, और स्टेटसमैन थे। तो ये एक, एक ऐसे पहले गवर्नर जनरल थे जो कि एक ब्रिटिश सैनिक, ब्रिटिश सैनिक के रूप में थे और उसके बाद में ये गवर्नर जनरल बने थे। अच्छा, इनके समय में एक बहुत इंपॉर्टेंट काम हुआ था और इसके बारे में क्वेश्चन भी बनते हैं, सती प्रथा। राजा राममोहन राय की, की मदद से इन्होंने सती प्रथा को समाप्त किया था, है ना, और इस जैसे कई सामाजिक सुधार इनके द्वारा किए गए। इन्होंने कलकत्ता में पहला मेडिकल कॉलेज भी स्थापित किया था, ठीक है। और साथ ही साथ इनके द्वारा जो अंग्रेजों को उच्च शिक्षा की भाषा बनाई गई थी, जो अंग्रेजी शिक्षा अंग्रेजी है इसको उच्च भाषा, उच्च शिक्षा की भाषा में अपनाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा। और इन्होंने कन्या भ्रूण हत्या और बाल बलिदान को भी रोक लगाई थी, यानी कि बच्चों पर जो कन्या की भ्रूण हत्या होती थी उसको भी रोक लगाई थी और साथ में जो छोटे बच्चे थे उनके बलिदान पे भी इन पे रोक लगाई थी। लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बाद में फिर आए थे सर चार्ल्स मेटकॉफ। इनका जो कार्यकाल था 35 से 36, यानी कि सिर्फ एक साल के लिए इनका एक टेम्परेरी कार्यकाल रहा।
इनका एक इंपॉर्टेंट काम था, का, कार्य था, वो था वार्नाकुलर प्रेस पर प्रतिबंध जो था उसको हटा दिया था, ठीक है। और ये एक अस्थायी पद था इनका, ठीक है ना, एक साल के लिए रहे थे ये, और इन्होंने जो वार्नाकुलर प्रेस थी उस पर प्रतिबंध हटा दिया था। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है कि सर कौन से गवर्नर जनरल रहे जिसके जिस जिन्होंने वार्नाकुलर प्रेस का प्रतिबंध हटाया था, तो वो थे सर चार्ल्स मैटकॉफ। 35 से 36 के बीच में आए थे, और ये अस्थायी पद पर नियुक्त किया गया था इनको। उसके बाद में आए लॉर्ड ऑकलैंड, 1836 से लेकर 1842 के बीच में इनका कार्यकाल था। इन्हीं के शासनकाल में पहला अफगान युद्ध लड़ा गया था। 1836 से लेकर 1842 के बीच में जो कार्यकाल था उसमें पहला अफगान युद्ध लॉर्ड ऑकलैंड के समय में ही लड़ा गया था। फिर आए लॉर्ड डलहौजी, 1848 से लेकर 1856 के बीच में ये भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। इनके द्वारा जो कार्यकाल, इनके समय में जो कार्य हुए काफी इंपॉर्टेंट थे, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं ये। सबसे पहले तो अठारह में जो बॉम्बे से पहली जो रेलवे लाइन बनाया डाली गई थी वो इन्हीं के कार्यकाल में खोली गई थी, ठीक है। और अठारह में कलकत्ता से आगरा तक पहली टेलीग्राफ लाइन भी इन्हीं के समय में खोली गई। और अगला जो इंपॉर्टेंट कार्य था वो ये ध्यान रखना है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी कि हड़प नीति। हड़प नीति की शुरुआत भी इन्हीं के द्वारा की गई थी, जिसके तहत सतारा 1848, जयपुर, संबलपुर अठारह उदयपुर अठारह झांसी अठारह तिरपन, नागपुर अठारह यहाँ पर इन्होंने कब्जा किया, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी के समय में ही रानी लक्ष्मीबाई का जो समय था वो लॉर्ड डलहौजी के समय था। तो ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की शुरुआत यानी कि हड़प नीति, कब्जा करने की नीति लॉर्ड डलहौजी के समय ही शुरू की गई थी। और इन्होंने ही ग्रांड ट्रंक रोड की भी शुरुआत की थी। इन्होंने पोस्टल सिस्टम की भी स्थापना की। इनके शासनकाल के दौरान अठारह में वुड्स डिस्पैच पारित किया गया, ठीक है, जिसने स्कूल से विश्वविद्यालय तक की शिक्षा को अच्छी तरह से पहचान की, यानी कि डिफरेंट काइंड ऑफ जो एजुकेशन सिस्टम है स्कूल से लेके यूनिवर्सिटी तक उसकी शिक्षा की अच्छी तरह से इन्होंने पहचान करवाई, ठीक है। और इन्हीं के समय में जो विधवा पुनर्विधेयक पारित किया गया, विधवाओं के लिए पुनर्विधेयक यानी कि जो विधवा थी भारत की वो उन पर विधेयक पारित किया गया जिससे कि वो दोबारा से अपना जीवन साथी ढूंढ के उनके साथ में जीवन गुजार सकें, वो पुनर्विधेयक पारित किया गया था लॉर्ड डलहौजी के समय। तो ये पूरे के पूरे भारत के वो गवर्नर जनरल थे जो कि बंगाल के गवर्नर जनरल कहलाए। देन उसके बाद में फिर वायसराय की नियुक्ति की गई थी, जो की गई थी अठारह में, यानी कि अठारह सत्तावन की क्रांति के बाद में जब अठारह का भारत शासन अधिनियम आया उसके बाद में ये गवर्नर जनरल वायसराय बने गए। तो ये था पूरा वीडियो जो कि मैंने पूरे गवर्नर जनरल के ऊपर मैं आपको जानकारी दी, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ में मैंने इसको बताया आपको। आपको वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप मेरे को कमेंट्स करके बता सकते हैं आपको कैसा लगा, और पसंद आया तो लाइक बटन जरूर दबाइए और शेयर कीजिए अन्य लोगों के लिए जिससे कि सभी लोग देख पाएँ। और साथ ही साथ मेरे चैनल को अगर आप लगातार देख रहे हैं तो ऑल नोटिफिकेशंस की बेल आइकन के साथ में आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जितने भी वीडियोस मैं बनाऊंगा उनके सारे नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे और साथ ही साथ आप मेरे सारे वीडियोस जो मैं बना रहा हूं वो देख पाएंगे, जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो मैं समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो मैं फिर लेके हाजिर होऊंगा, जो कि इसके बाद का जो वीडियो रहेगा वो रहेगा भारत के वायसराय के ऊपर में, जो कि आने वाले समय में लेके आऊँगा। तो तब तक मेरे चैनल के साथ में जुड़े रहिए और लगातार मेरे सारे वीडियोस प्लेलिस्ट से आप देख सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।